नमस्कार मित्रों, आप सभी का एक बार फिर हिंदी पौराणिक कथाएं में स्वागत है। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, 31 जुलाई 2023 सावन महीने के चौथे सोमवार के दिन शिवलिंग से चुपचाप उठा लाना यह गुप्त चीज जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। महादेव जी के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा आपका घर, आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। 186 वर्षों बाद आया है ऐसा सुनहरा मौका। दोस्तों, 31 जुलाई 2023 सावन के चौथे सोमवार के दिन अधिक मास की त्रयोदशी तिथि भी है। इसी के साथ आपकी जानकारी के लिए बता दें, सावन महीने के चौथे सोमवार के दिन पूरे 186 वर्षों बाद रवि योग के साथ विषकम योग मिलकर के लग रहा है। इस दिन अगर आप शिव पुराण के अनुसार शिवलिंग से वह गुप्त चीज उठा करके ले आते हैं और अपने घर पर स्थापित कर देते हैं, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं, न केवल आपको अपने जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, समस्याएं, दुर्भाग्य से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि इस चीज को लाने के बाद आपकी कैसी भी मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी, आप जिस बीमारी से बड़ा परेशान थे उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में सावन के महीने को बहुत ही पवित्र महीना माना जाता है। उसी प्रकार से सावन महीने में पड़ने वाला प्रत्येक सोमवार अपने आप में एक विशेष और खास महत्व रखता है। और आपने देखा भी होगा कि सावन के सोमवार के दिन लाखों की करोड़ों की संख्या में लोग सावन के सोमवार का व्रत करते हैं और भगवान भोलेनाथ के सामने विभिन्न विभिन्न प्रकार की पूजा पाठ करते हैं ताकि उनको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिल सके। लेकिन दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार 31 जुलाई 2023 को सावन का चौथा सोमवार का दिन पड़ने जा रहा है। इस दिन पूरे 186 वर्षों बाद रवि योग के साथ अष्टांग योग का संयोग बन रहा है। और इस दिन अगर आप शिव पुराण के अनुसार सिर्फ और सिर्फ शिवलिंग से वह चीज उठा करके ले आते हैं जिसके बारे में शिव पुराण में लिखा हुआ है और अपने घर पर स्थापित कर देते हैं, तो यकीन मानिए न केवल आपके बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आपके घर की बरकत और उन्नति तो होगी होगी, आपके घर से परेशानी समस्याएं हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों, देवों के देव महादेव एक ऐसे देवता हैं जिनकी हर कोई भक्ति कर सकता है, चाहे वो इंसान हो, भूत हो, राक्षस हो, दानव हो। शिव पुराण में तो यहाँ तक लिखा हुआ है, पशु और पक्षी भी महादेव जी की उपासना करते हैं।
दोस्तों, एक बात को समझ लीजिएगा, भगवान भोलेनाथ की पूजा हर जगह हुई है और जब तक ये दुनिया कायम रहेंगी तब तक शिवजी की महिमा गाई जाती रहेंगी। भगवान भोलेनाथ ऐसे भगवान हैं जो अपने भक्तों का सिर्फ और सिर्फ कल्याण चाहते हैं और आपने देखा भी होगा कि भगवान भोलेनाथ के भक्तों की संख्या अन्य देवी देवताओं के भक्तों की संख्या में कई गुना ज्यादा है। इसीलिए कहा जाता है कि सावन के महीने में जो भी व्यक्ति भगवान भोलेनाथ को सच्चे दिल से पुकारता है, भगवान भोलेनाथ उस व्यक्ति के हर मनोकामना को पूरा कर देते हैं। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ आपके जीवन के हर कष्ट को, संकट को जड़ से नष्ट कर दें और आपकी हर मनोकामना को पूरा कर दे, तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाइए और तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। और अगर आप भगवान शिव जी के सच्चे भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, 31 जुलाई 2023 को करोड़ों की संख्या में लोग भगवान भोलेनाथ के लिए व्रत करेंगे, पूजा पाठ करेंगे और इस दिन अगर आप शिव पुराण के अनुसार व्रत के साथ कुछ थोड़े से वो उपाय कर लें जो प्राचीन काल के समय के महा उपाय हैं, तो यकीन मानिए आपके व्रत का आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। न केवल आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी, बल्कि इस दिन अगर आपने व्रत के साथ वहां उपाय कर लिए जिसके बारे में पुराण में लिखा हुआ है, तो आपको मोक्ष की भी प्राप्ति होगी और आपके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाएंगे। और मान लीजिए किसी कारणवश आप इस दिन व्रत नहीं कर सकते हैं और आप शिव पुराण के अनुसार वह गुप्त चीजें उठाकर के ले आते हैं जो रवि योग और विषकम योग के दिन उठाकर आप अपने घर पर लाते हैं और अपने घर पे स्थापित कर देते हैं, तो इतना ही करने भर से दोस्तों आप ही के नहीं आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप 31 जुलाई 2023 सावन के चौथे सोमवार के दिन व्रत करने जा रहे हैं तो वो कौन से ऐसे उपाय है जो आपको व्रत के दौरान कर लेना चाहिए ताकि आपकी पूजा भी सिद्ध हो जाए और आपके व्रत का आपको पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिले। और मान लीजिए आप इस दिन व्रत नहीं कर पा रहे हैं तो वो कौन सी ऐसी गुप्त चीजें हैं जो आपको शिवलिंग से उठा करके लानी चाहिए और अपने घर पर स्थापित करनी चाहिए। इसीलिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक ना केवल अपने लिए बल्कि अपने परिवार के भले के लिए देखेगा, क्योंकि जैसा हम आपको वीडियो की शुरुआत नहीं बता चुके हैं, पूरे 186 वर्षों बाद रवि योग के साथ विश्वकम योग मिलकर के इस 31 जुलाई को लगने जा रहा है।
इस मौके को अपने हाथ से जाने मत दीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि भगवान शिवजी की कृपा सदैव और आपके परिवार पर बनी रहे, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप ही नहीं आपका पूरा परिवार बहुत ही उन्नति करे, बहुत ही आगे जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जिस उपाय को करके आप कोई भी लाभ पा सकते हैं, वो आके हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे हाथ जोड़कर निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत बोलिएगा। तो सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे कि अगर आपने व्रत किया है इस 31 जुलाई 2023 के दिन, तो आपको वो कौन से उपाय साथ में करना चाहिए अपने व्रत के साथ, ताकि आपको व्रत का पलट करके करोड़ों गुना लाभ मिले। तो सबसे पहले उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आप आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानी में फंसे हुए हैं, ये आपके पास जो पैसा आता है वो रुकता नहीं है, टिकता नहीं है, फिजूल खर्ची में उड़ जाता है, या आप ये देख रहे हैं आपके जीवन में आने के सारे रास्ते बंद हो गए, तो दोस्तों ये महा उपाय कीजिए जो आपको हम बता रहे हैं। और ये उपाय करने के बाद मान के चलिए न केवल आपको अपने जीवन के आर्थिक कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। देखिए, आपने 31 जुलाई 2023 को पहले तो व्रत रखना है। व्रत रखने के बाद सुबह उठ करके आपको नहाना धोना, सफेद कपड़े पहने हैं। सफेद रंग के ही कपड़े क्यों? भगवान भोलेनाथ को सफेद रंग बहुत ही प्रिय होता है। अब आपको एक तांबे का लोटा लेना है, उसमें गंगाजल बनना, गंगाजल मार्केट में 20 रुपए 25 रुपए का मिल जाएगा। और आपको डालना है 108 काले तिल के दाने। आप भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए, शिवलिंग पर आपको मुंह उत्तर की तरफ करना है। इसी एक लोटे जल से शिवलिंग का अभिषेक कर देना है। शिवलिंग पर अभिषेक करते वक्त आप लोगों को ओम नमः शिवाय का जाप करते रहना। एक बात का ध्यान रखिएगा, जब आप शिवलिंग पर अभिषेक कर रहे हो धार थोड़ी धीरे रहे और जितनी देर धार पानी से गिर रही हो शिवलिंग पर उतनी देर ओम नमः शिवाय का जाप कीजिए। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस 31 जुलाई 2023 के दिन कर लिया, महादेव जी की कृपा से आपको अपने जीवन के आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी और आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। अब मान लीजिए आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है।
आप बहुत बीमार पड़े हुए हैं, आप अपनी बीमारी में लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं, लेकिन आपको कोई फायदा नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों 31 जुलाई 2023 के दिन आपको व्रत रखना है, नहाना है, धोना है, घर पर 11 रोटियां बनानी है और इसी 11 रोटी को किसी भी नंदी को खिला देना। नंदी को खिला दीजिए, बैल को खिला दीजिए, क्योंकि भगवान भोलेनाथ के वाहन है नंदी जी। नंदी जी बुद्धि और बल के प्रतीक माने जाते हैं। इतना ही उपाय करने भर से आपको अपनी बीमारी से मुक्ति जरूर मिल जाएगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, महादेव जी की कृपा से आपके घर पर हमेशा सकारात्मक ऊर्जा का वास रहे, तो दोस्तों 31 जुलाई 2023 के दिन आपको व्रत रखना है और आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर के शिवलिंग पर एक लोटे जल में थोड़ा सा भस्म मिला करके शिवलिंग का अभिषेक करना। देखिए, भस्म भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय है और अगर रवि योग के दिन शिवलिंग पर भस्म से अभिषेक किया जाए तो इससे घर पे जो भी नकारात्मक शक्तियां होती हैं उनका नाश हो जाता है और घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है। अब मान लीजिए दोस्तों आपके ऊपर शनि दोष है, आपके साढ़े साती चल रही है, आपकी ढैया चल रही है, आप इस चीज को लेकर के बहुत परेशान हैं, तो ये महा उपाय की जो आपको हम बता रहे हैं, आपको 31 जुलाई 2023 के दिन व्रत रखना है। व्रत रखने के बाद आपको एक लोटा शुद्ध जल लेना है, आपको एक सफेद कपड़ा लेना है, उसमें दो लोटा आपको चावल डालना है। इस सफेद कपड़े की पोटली बना लीजिए। भोलेनाथ के मंदिर जाइए, सबसे पहले शिवलिंग का अभिषेक कीजिए और ये जो चावल आप लेकर के आए दो लुटेरे का ये मंदिर के पुजारी को दान कर दी जाए। इतना भर अगर आप कर देते हैं, पूरे साल आपका शनि दोष, मंगल दोष, वास्तु दोष, साढ़े साती, खैया इसका प्रकोप से आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपका दुर्भाग्य आपसे दूर रहेगा और आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा। अब आपकी मान लीजिए कोई मनोकामना है, आप जानते हैं कि आपकी मनोकामना एक ही दिन की पूजा से पूरी हो जाए और अपने व्रत भी रखा हुआ है। 31 जुलाई 2023 के दिन तो आपको क्या करना है, देखिए आपको 11 बेल पत्र लेना है, आपको लाल चंदन लेना है, आपको एक लोटा शुद्ध जल लेना है। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए, सबसे पहले आपको एक लोटे जल से भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर शिवलिंग पर अभिषेक करना। फिर बेलपत्र पर आपको चंदन से ओम नमः शिवाय लिखना है और पहला बेलपत्र आपको शिवलिंग को अर्पित करते हुए 108 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यं हम फिर से रिपीट कर देते हैं।
दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं जो भगवान भोलेनाथ का बीज मंत्र का जाप करना है। ग्यारह बिलपत्र आपको इसी प्रकार से अर्पित करना है। शिवलिंग पर इतना भार अगर आपने कर दिया तो यकीन मानिए दोस्तों, महादेव जी की कृपा से एक ही दिन की पूजा से आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। अभी तक हमने आपको बताया ये व्रत के साथ आप वो कौन से उपाय कर सकते हैं जिन उपायों को करने के बाद आपकी पूजा भी सिद्ध हो जाएगी और आपकी मनोकामना भी पूरी हो जाएगी। अब आपको हम इस वीडियो में बताएंगे शिवपुराण के अनुसार वह कौन सी ऐसी गुप्त चीज है जिसको अगर आप शिवलिंग से उठा करके अपने घर पर स्थापित कर लेते हैं तो न केवल आपकी बल्कि आपके पूरे परिवार के भाग्य बदल जाएगा और आप लोगों को भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिलेगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, महादेव जी की कृपा सदैव आपके घर पर बने रहे, तो आपको क्या करना है। देखिए, आप लोग एक काम कीजिएगा, 31 जुलाई 2023 के दिन सुबह उठिएगा, नहाइएगा, धोइएगा, सफेद कपड़े पहनिएगा, एक मोरपंख ले लीजिएगा, एक लोटा कच्चा दूध ले लीजिएगा, भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइएगा। सबसे पहले एक लोटे दूध से आपको शिवलिंग पर अभिषेक करना है। इस मोर पंख को आपको शिवलिंग से छुआना है और इसको लाना है, अपने घर के पूजा घर के अपनी किसी प्राचीन ग्रंथ में दबा करके रख देना। सिर्फ इतना भरा अगर आपने इस सावन के सोमवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नति भी होगी। अब मान लीजिए दोस्तों, आपके गुप्त शत्रु है जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। आप चाहते हैं महादेव जी की कृपा से आपके जीवन में आपके शत्रुओं से आपको कोई नुकसान ना हो, तो ये उपाय की जो आपको बताने जा रहे हैं आप लोगों को बस बस ये करना है। दोस्तों, 31 जुलाई 2023 के दिन नहाने धोने के बाद एक पूजा घर से त्रिशूल ले लेना है। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए, आपको शिवलिंग पर अभिषेक करना है दूध से और ये त्रिशूल शिवलिंग से छुआना है और घर पर लाकर के पूजा घर पर स्थापित कर देना और प्रत्येक सोमवार को इसी त्रिशूल को आप लोगों को धूप दिखानी होगी। इतना भर अगर आप कर देते हैं तो महादेव जी की कृपा से आपके लाखों शत्रु आपके खिलाफ खड़े हो कभी भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, क्योंकि ये बात याद रखिएगा कि महादेव अगर किसी व्यक्ति को आशीर्वाद देते हैं तो उसका साक्षात काल भी आकर के कुछ नहीं बिगाड़ सकते थे।
इस बात पर कमेंट सेक्शन में तुरंत लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। और अगर आप चाहते हैं दोस्तों के आपके जीवन में कभी धन की कमी ना हो, महादेव जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन इतना आ जाए फिर आपको धन के लिए परेशान ना होना हो, तो आपको क्या करना है देखिए। 31 जुलाई 2023 के दिन सुबह उठिए, नहाए धोए, सफेद कपड़े पहनिए, पूजा घर से एक डमरू खरीद लीजिए, एक लोटा शुद्ध गंगाजल ले लीजिए, भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए, शिवलिंग पर एक लोटे शुद्ध गंगाजल से अभिषेक कीजिए। ये डमरू को शिवलिंग से छुए और इसको लाइए अपने घर के पूजा घर पर स्थापित कर दीजिए और प्रत्येक सोमवार को इसी डमरू को धूप दिखा दिया कीजिए। अगर इतना भरा अगर आपने 31 जुलाई 2023 के दिन कर लिया तो यकीन मानिए इतना ही करने भर से आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे, आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाएगी और महादेव जी की कृपा से आपके घर की उन्नति भी होगी, आपके घर की बरकत भी होगी। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आपसे निवेदन है वीडियो लाइक करना मत बोलिएगा और कमेंट बॉक्स में जाइए और तुरंत का तुरंत दीजिए। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।